नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel success Mantra by Deepak Rai sir. मैं पिंकी मिश्रा आप सभी की क्लास में एक बार फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों, आज की भी क्लास में मैं ग्रामीण परिवेश से रिलेटेड क्वेश्चन लेकर आई हूँ, जो कि आप सभी के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। ठीक है, तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरी वीडियो को देखिएगा। क्लास पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा कि कैसी रही क्लास और कितने क्वेश्चन आपने सॉल्व किए। इसके अलावा आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI, जिससे आप सभी को वहाँ पे नोटिफिकेशन सारी सेंड की जाती है, लिंक शेयर की जाती है। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है चैनल पे तो आप वहाँ से सारी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थी इंपॉर्टेंट जानकारी। और आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, पिंकी मिश्रा 2708 में इंस्टा आईडी है। तो हम लोग जल्दी जल्दी क्लास की शुरुआत करेंगे और देखेंगे कि कैसे क्वेश्चन है आज की क्लास में और जल्द जल्द से जल्द जो है इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है आप सभी की स्क्रीन पर, फटाफट इसका जवाब दीजिए। बताइएगा कि एक वर्ग मीटर बराबर होता है कितने के बराबर होता है। तो आप सभी को पता है कि आप सभी का ग्रामीण परिवेश में इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं कि कितने फिट होते हैं, कि एक वर्ग मीटर में कितना फिट होता है, कितने एक जरीब बराबर कितना होता है, एक जरीब बराबर कितने गज होते हैं। इस तरीके से आपको मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिस पर आप सभी को खासकर ध्यान देना है। तो यहाँ पे पूछा है कि एक वर्ग मीटर बराबर होता है, तो याद कर लीजिएगा आप लोग, एक वर्ग मीटर बराबर होता है 10.7639 वर्ग फीट के। किसके बराबर होता है? 10.7639 वर्ग फीट के। ओके, अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। फटाफट क्वेश्चन नंबर सेकंड का जवाब देंगे आप लोग। एक हेक्टेयर बराबर होता है, तो एक हेक्टेयर कितने के बराबर होता है? तो बता दें कि आप सभी का इसका सही जवाब हो जाएगा कि एक हेक्टेयर होता है 2.47104 एकड़ के बराबर होता है। एक हेक्टेयर बराबर कितना होता है? 2.47104 एकड़ के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर थर्ड का जवाब देंगे आप लोग, क्या है कि एक मील बराबर होता है, तो एक मील कितने के बराबर होता है? तो एक मील होता है 1.609 किलोमीटर के बराबर, 1.609 kilometre. Clear. Question number four देखते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? जमींदारी प्रथा को आरंभ किया। जमींदारी प्रथा को आरंभ किया, यहाँ पे आपको बताना है कि जो जमींदारी प्रथा है इसको किसने प्रारंभ किया। तो जमींदारी सबसे पहले समझ लेते हैं क्या है। जमींदारी वह होती है कि जिस खेती पर, जिस कृषि पर कोई कार्य कर रहा है उस पर उसका अधिकार ना हो। और आप लोग देखते होंगे कि बहुत लोग कहते हैं कि हमारी खेत ले लीजिए और आप इस पे बुआई करिए, ठीक है। उसके बाद वो क्या करते हैं, जो भी बुआई होती है, जो उस पर दूसरा व्यक्ति होता है, जमींदार जिसे बोलते हैं, ठीक है, उन्हीं को जमींदार कहते हैं, जिन जिनका हक उस पर होता है, ना कि काम करने वालों को। तो जिस खेत पर कोई कार्य करता है और उसका हक ना हो, उसका हक ना होकर किसी और का होता हो, वह जमींदार होता है। और जमींदार क्या करता है, फसल की हर बुआई के बाद जो है अपना वसूली करता है, कर वसूली करता है, ठीक है। तो यह जो है जमींदारी का प्रथा को आरंभ किया गया, कब आरंभ किया गया यह बताना है। तो यह आरंभ किया गया लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। यहाँ पे दे, देख लेंगे, ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो बंगाल, यहाँ पे आपको बता दें कि ये जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो है इस प्रथा को आरंभ किया कब, सत्रह सौ तिरानवे में, ठीक है, सत्रह सौ तिरानवे में। क्लियर। चलिए अगला देख लेते हैं फटाफट। अगला फट देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखेंगे जमाबंदी, क्या है क्वेश्चन कि जमाबंदी की एक प्रति तहसील कार्यालय में रखी जाती है, जबकि दूसरी प्रति रहती है कहाँ पर रहती है। जमादारी की जो है दो प्रतियां होती हैं, एक प्रति कहाँ रखी जाती है तहसील कार्यालय में, और दूसरी प्रति कहाँ रहती है यह आपको बताना है क्वेश्चन नंबर फाइव। तो आपको बता दें कि दूसरी जो होती है पटवारी के पास होती है। किसके पास होती है, पटवारी के पास होती है दूसरी प्रति, ठीक है। अगला देखते हैं हम लोग फटाफट, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है फटाफट बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब एवं कहाँ हुई थी, यह आपको बताना है। तो खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना हुई थी 1945 में और कहाँ हुई थी, रोम। अगर आपसे पूछे कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है तो रोम में है इसका मुख्यालय, ठीक है। किसका, खाद्य एवं कृषि संगठन यानी food and agriculture organisation. Clear. Next देख लेते हैं, शाहजहानी जरीब की कुल लंबाई होती है। शाहजहानी जरीब की कुल लंबाई होती है, तो कितनी लंबाई होती है, आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है, तो एक सौ पैंसठ फीट होता है। कितना होता है, एक सौ पैंसठ फीट। अगर गज में पूछे तो पचपन गज, ठीक है। तो एक सौ पैंसठ फीट होती है शाहजहानी जरीब की कुल लंबाई। अगर हम बात करें ग्राम पंचायत के पाँच वर्ष से पूर्व विघटित, अच्छा जरीब की बात करें तो जरीब को आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा। जरीब को और किस किस नाम से जानते हैं, जरीब को जो है चेन कहते हैं। आप पहले जरीब बोला जाता था, अब क्या बोलते हैं, चेन बोलते हैं ना, कि एक चेन इतना होता है, एक इसी को जरीब कहते हैं, ठीक है। अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर एट है आप सभी की स्क्रीन पर कि ग्राम पंचायत के पाँच वर्ष से पूर्व विघटित हो जाने पर जो चुनाव होगा उसकी मान्यता होगी कितने वर्ष तक के लिए होगी या फिर कितने समय तक के लिए। अगर ग्राम पंचायत के पाँच वर्ष से पूर्व विघटित हो जाने पर क्या होगा, चुनाव होगा, उसकी मान्यता कितने वर्ष तो होगी, तो शेष बचे हुए कार्यकाल हेतु कितने टाइम तक होगा, उसके बाद जो मान्यता होगी वो जो बचा हुआ टाइम होगा उतने तक ही होगा, ठीक है, शेष बचे कार्यकाल हेतु। ओके, अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, फटाफट इसका जवाब देंगे आप सभी लोग। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि फसल चक्र अपनाने से भूमि की उर्वरता शक्ति में क्या होती है? जो फसल चक्र है उसको अपनाने से जो है भूमि की उर्वरता शक्ति में क्या होती है? तो उर्वरता शक्ति की क्या होती है? बढ़ोतरी होती है। क्या होती है? बढ़ोतरी होती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट, उत्तर प्रदेश में क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर है आप सभी का नाइन है ना, टेन, ठीक है। उत्तर प्रदेश में मालगुजारी से संबंधित न्यायिक कार्यों की सबसे बड़ी संस्था है, तो कौन सी संस्था है सबसे बड़ी? तो राजस्व परिषद। कौन सी होगी? राजस्व परिषद, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है आप सभी देखेंगे कि राजस्व परिषद की स्थापना कब हुई थी? उत्तर प्रदेश में राजस्व परिषद की स्थापना कब हुई थी? आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि इसका मुख्यालय कहां पर अवस्थित है। तो बता दें कि राज उत्तर प्रदेश में राज्य राजस्व परिषद की स्थापना सन 1831 में हुई थी, ठीक है, 1831। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12, फटाफट इसका जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर 12 है आप सभी की स्क्रीन पर कि उत्तर प्रदेश सरकार ने पंचायती राज अधिनियम पारित किया, तो कब पारित किया? फटाफट बताएंगे। उत्तर प्रदेश सरकार ने पंचायती राज अधिनियम पारित किया, कब पारित किया? उन्नीस सौ चौरानवे, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला देख लेते हैं फटाफट, अगले क्वेश्चन का जवाब देंगे आप लोग। उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत के कार्यकाल की गणना होती है, इसके बारे में बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट जानकारी, आप सभी जानते हैं कि Unacademy जो है India's largest largest learning platform है, आप सभी को पता है। और यहाँ पे आप सभी को बहुत ही कम फी में बहुत ही बेहतरीन तैयारी कराई जाती है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि क्या होता है। तो आपको बता दें कि यहाँ पे आप सभी को जो है बहुत ही कम में बहुत अच्छी क्लासेस के साथ साथ आप लोग live classes, recorded classes, test series और आप सभी के जो क्विजेज़ होते रहते हैं, अनलिमिटेड क्विजेज़ होंगे उसको सॉल्व कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाती है। Multiple live doubts clearing session भी होते हैं, उसको भी आप लोग यहाँ पे अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपके डाउट्स है आप लोग वहाँ पे डायरेक्ट एजुकेटर से वहाँ पे रेज your hand करके ऑप्शन है, वहाँ से आप लोग अपनी क्वेरीज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक सीरीज़ चलाई जा रही है जो कि एवरी संडे होती है आप सभी की टेन ए एम पर, ठीक है, जिसमें top twenty five scholarship provide, top twenty five जो रैंकर्स होते हैं उनको क्या प्रोवाइड की जाती है, स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है कुछ ना कुछ, ठीक है। इसके अलावा जो भी बैचेस चल रहे हैं आप लोग यहाँ पे देख लेंगे कौन कौन सी बैचेस चल रही हैं, ठीक है। अगर बात करें कि कोर्स आप कैसे एक बार subscription में ढेर सारी तैयारियां कर सकते हैं, तो हम आपको बताना चाहेंगे यहाँ पे है, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे अगर आप एक बार subscription लेते हैं तो इन सारे बैचेस की प्रिपरेशन आप लोग कर सकते हैं अपने मन पसंदीदा एजुकेटर से। यहाँ पे जो है बेस्ट एजुकेटर के द्वारा जो है Top Educators के द्वारा क्लासेस प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हैं इसकी सारी डिटेल जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो ज़रूर आप लोग subscription लीजिए। हम फ़ी क्राइटेरिया की बात कर देते हैं। अगर आप 12 मंथ का subscription लेते हैं तो आपकी फ़ी होती है नौ हज़ार तीन सौ पचास रुपये। और आप चाहते हैं कि 10% और discount मिल जाए तो आपको बता दें कि 10% discount के लिए आपको SUCCESSMANTRA का रेफरल कोड यूज़ करे, करना पड़ेगा। उसके बाद आपकी फ़ी कितनी हो जाएगी, आठ हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये। ठीक है, तो आप इतनी फ़ी में आप लोग कोई भी क्लास अटेंड कर सकते हैं, आपको अलग से फ़ी देने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे पीडीएफ भी मिलेगा, लाइव मॉक टेस्ट और क्विजेस भी होंगे और आप सभी लोग जो है डेली जो है लाइव क्लास के दौरान एजुकेटर से इंटरेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थी इंपॉर्टेंट जानकारी। अगला क्वेश्चन है, आप सभी से हमने पूछा था कि उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत के कार्यकाल की गणना होती है, तो यह आपको बताना है कार्यकाल की गणना होती है तो उत्तर प्रदेश में तो किसके द्वारा, कब, कैसे, तो बताएंगे आप लोग फटाफट। तो यहाँ पे हो जाएगी प्रथम बैठक की तिथि में। कब होती है? प्रथम बैठक की तिथि से। उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत के कार्यकाल की गणना जो है प्रथम बैठक की तिथि से होती है। ठीक है, अगला हम लोग देख लेंगे क्वेश्चन नंबर 14 की बात करें। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है आप सभी से कि स्थानीय स्वायत्त शासन का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, तो बताएंगे किसे कहा जाता है। तो बता दें कि लॉर्ड रिपन के उन अठारह सौ बयासी के जो प्रस्ताव को जो है स्थानीय स्वायत्त शासन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्लियर? ठीक है, यहाँ से सही है। चलिए अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 15, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र का विकास लक्ष्य से अधिक हुआ? यह आपको बताना है कि किस पंचवर्षीय योजना के दौरान जो है कृषि क्षेत्र का विकास लक्ष्य से अधिक हुआ। तो पहली पंचवर्षीय योजना के दौरान। पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो 1951 में। कब? 1951 में। कब तक चली? 1956 तक। ठीक है, और अभी अगर पूछे कौन सी पंचवर्षीय योजना हो चल रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि अभी कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही है, फटाफट बताएंगे कमेंट बॉक्स में। ठीक है, चलिए अगला देख लेते हैं हम लोग फटाफट। अगला क्वेश्चन है कि पंचायतों में महिला आरक्षण की सिफारिश सर्वप्रथम की गई थी, तो किस समिति के द्वारा जो है महिला आरक्षण की सिफारिश की, की गई थी सर्वप्रथम? तो बता दें कि वी के राव समिति के द्वारा। पंचायतों में महिला आरक्षण की सिफारिश सर्वप्रथम वी के राव समिति के द्वारा की गई थी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर 17 है आप सभी के स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 17 क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समझा जाता है? तो कौन सा फसल चक्र? फसल चक्र आप सभी समझ रहे हैं ना, आप सभी का रबी, खरीफ, जायद, ये जो फसलें होती हैं जिस तरीके से बुआई होती है, क्या है फसल चक्र? पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समझा जाता है, तो वह कौन सा होता है? धान, मक्का, गेहूं। कौन सा? धान, मक्का, गेहूं। क्लियर?
अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है आप सभी से कि कृषि दुर्घटना बीमा योजना का प्रारंभ हुआ, कब प्रारंभ हुआ यह आपको बताना है। कृषि दुर्घटना बीमा योजना का प्रारंभ जो है 5 अक्टूबर 2004 में हुआ, 5 अक्टूबर 2004 में स्टार्ट हुआ, ठीक है। अगला हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 19 क्या है कि लेखपाल द्वारा प्रथम पड़ताल को क्या कहा जाता है। जो प्रथम पड़ताल होती है उसे लेखपाल द्वारा क्या कहा जाता है। तो पड़ताल आपको पता है कि पड़ताल क्या होती है, सबसे पहले आपको यह बता दें तो पड़ताल जो होती है, जो लेखपाल होते हैं अपने हल्के हल्के के गांव गांव तक जो है प्रत्येक वर्ष खेत पर जाकर जो निरीक्षण करते हैं वह क्या कहलाती है, पड़ताल कहलाती है। तो पड़ताल जो है साल भर की जाती है। तो जो पहली प्रथम पड़ताल होती है वह कब होती है, खरीफ की फसल को प्रथम पड़ताल कहते हैं। तो खरीफ की फसलें कौन-कौन सी होती है, अगर आपसे यह पूछ लिया जाए तो कौन-कौन सी होती है, धान, मक्का, ज्वार, यह सभी क्या हैं, आप सभी की खरीफ की फसलें हैं। और यह कब, इसकी बुआई कब की जाती है, तो जून जुलाई में की जाती है। पूछता है कि खरीफ फसलों की बुआई कब की जाती है, जून जुलाई में की जाती है। अक्टूबर के महीने तक जो है इसकी कटाई की जाती है, रोपाई की जाती है, ठीक है। और अगर बात करें हम रबी फसल की, रबी की फसल देख लें तो रबी की फसलें जो होती हैं वह क्या कौन कौन सी होती हैं, गेहूँ, ठीक है, जौ, चना, मटर, यह सभी क्या होती हैं, ये सभी रबी की फसलें होती हैं। इनकी बुआई कब होती है, तो आप सभी का इनकी बुआई जो है होना शुरू हो जाती है अक्टूबर नवंबर के महीने में, लास्ट दिसंबर तक इसकी बुआई होना शुरू हो जाती है। और इसकी जो कटाई होती है, जो रोपाई होती है, वो आप सभी का मार्च अप्रैल तक जाती है, ठीक है। अगर हम बात करें जायद फसलें, तो जायद फसलें जो है रबी और खरीफ फसलों के बीच में की जाती है। और जायद फसलें कौन-कौन सी है, जैसे ककड़ी, खरबूजा, तरबूजा, ये सभी किसके अंतर्गत आती हैं, जायद फसलों के अंतर्गत आती है। एक होती है नकदी फसल। नकदी फसल को भी ध्यान रखेंगे तो नकदी फसल कौन सी होती हैं, जैसे कपास, जिसमें आप सभी का आयात निर्यात होता है, जिसमें बिजनेस की जा सकती है, जिसमें कमाई की जा सकती है, वह क्या है, नकदी फसल है। कपास हो गया, चाय हो गया, यह सभी किसके अंतर्गत आती है, नकदी फसल के अंतर्गत आती हैं। तो जो पड़ताल होता है लेखपाल द्वारा प्रथम पड़ताल को क्या कहते हैं, खरीफ फसल कहते हैं, द्वितीय रबी फसल, फिर जायद फसल, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम लोग क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। यहाँ पे मैंने आपको कल क्वेश्चन भी पूछा था, फिर भी यहाँ पे हम क्वेश्चन लेकर आए हैं। चलिए बताएंगे खसरा में खानों की संख्या कितनी होती है। मैंने आप सभी से पूछा था कल क्वेश्चन में कि खसरा जो है, खसरा में खानों की संख्या कितनी होती है, तो फटाफट बताएं कितनी होती है। तो बाईस खाने होते हैं। कितने खाने होते हैं, बाईस खाने। एक पूछा था खतौनी, खतौनी में खानों की संख्या कितनी होती है, यह भी मैंने कल की क्लास में क्वेश्चन पूछा था। तो खतौनी में कितनी होती है, तेरह खाने होते हैं। कितने खाने होते हैं, तेरह खाने खतौनी में होते हैं। अच्छा, खतौनी किसे कहते हैं, मैं यह भी हमने आपसे पूछा था। तो उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम के धारा जो होती है, खतौनी क्या कहलाती है, जो खतौनी होती है इसका जो विवरण है, अगर विवरण पूछे कि किसमें किया जाता है इसका विवरण, तो इसका विवरण जो है जो भू राजस्व अधिनियम की धारा है तैंतीस, उसमें वर्णित वार्षिक रजिस्टर, जो वार्षिक रजिस्टर होता है उसको हम खतौनी कहते हैं। क्या कहते हैं? खतौनी। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आप सभी की स्क्रीन पर, अगले क्वेश्चन का जवाब देंगे। एक चेन बराबर होता है, तो एक चेन किसके बराबर होता है, कितने के बराबर होता है? तो छाछठ फीट के बराबर होता है। एक चेन या एक जरीब जिसको बोलते हैं, जरीब या चेन, ठीक है, कितने के बराबर होता है? छाछठ फीट के बराबर होते हैं। इसे चेन या जरीब कहते हैं। अगर गज में पूछे तो गज में कितना होता है? एक चेन बराबर बाईस गज होता है, ठीक है। और एक और होता है जो टोडरमल के टाइम में किया जाता था, किसके लाठी या लट्ठे के द्वारा जो है माप की जाती है। तो अगर पूछे कि एक चेन बराबर और कितने लट्ठे होते हैं, तो चार लट्ठे, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं हम लोग फटाफट। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इतना सेंटीमीटर बराबर होता है, मतलब एक लाख सेंटीमीटर बराबर होता है, कितने के बराबर होता है। तो अगर आप हम एक लाख सेंटीमीटर को हम चेंज करना चाहें तो कैसे चेंज करेंगे? तो अगर हम मान लीजिए मीटर में चेंज करना चाहें, देखिए एक किलोमीटर होता है, अगर एक मीटर में चेंज करना चाहे तो क्या हो जाएगा, एक लाख हो जाएगा ये, ठीक है, कितने फाइव जीरो होते हैं ना, और इसको हम मीटर में चेंज करें, ठीक है, ये कैंसिल हो जाएगा, बचा कितना आपका एक हज़ार, ठीक है, एक हज़ार मीटर। तो एक हज़ार मीटर को क्या कहेंगे, एक किलोमीटर बोलेंगे कि नहीं? एक मीटर में, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं बताएंगे आप सभी लोग, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक लाख सेंटीमीटर बराबर होता है कितने के, ए, एक किलोमीटर के बराबर होता है, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्या पूछ रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन कि केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम को प्रारंभ किया गया था, कौन से ईयर में प्रारंभ किया गया था? तो 1986 में। कब? 1986 में, ठीक है। अगला देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन है कि भूधारण प्रणाली जो है, भूधारण प्रणाली की रैयतवारी व्यवस्था की शुरुआत भारत में किसने की थी, यह आपको बताना है। तो मद्रास के जो गवर्नर जनरल थॉमस मुनरो के द्वारा, थॉमस मुनरो ने 1820 में जो है यह व्यवस्था का शुरुआत किया था, ठीक है, रैयतवारी व्यवस्था की शुरुआत की थी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सही जवाब, ऑप्शन डी, ठीक है। अब चलिए, आज हम कल की क्लास में मैंने कुछ क्वेश्चन पूछे थे जिसका आप सभी ने जवाब नहीं दिया, लेकिन आज मैं फिर से पूछती हूँ। मैंने आपसे पूछा था कल की क्लास में कि खतौनी में कितने खाने होते हैं और खसरा में कितने खाने होते हैं। तो खतौनी में कितने खाने होते हैं, अभी अभी आपने आपको मैंने बताया तेरह खाने होते हैं। खसरे में कुल कितने खाने होते हैं, तो खसरे में कुल बाईस खाने होते हैं, ठीक है।
एक मैंने पूछा था कि जो लेखपाल के कार्यों का विवरण वर्णित होता है वह किसमें किया जाता है, तो वह किसमें किया जाता है, तो लैंड रिकॉर्ड मैनुअल में, ठीक है। ये मैंने क्वेश्चन कल की क्लास में मैंने पूछा था, ठीक है। किसमें किया जाता है इसका विवरण, जो लेखपाल के कार्यों का विवरण है वह लैंड रिकॉर्ड मैनुअल में किया जाता है, ठीक है। और मैंने क्वेश्चन पूछा था कि जो है खतौनी और जो खसरा होती है इसको क्या कहा जाता है, यह आपको बताना है। और एक क्वेश्चन मैंने पूछा था, चलिए आज की क्लास के क्वेश्चन मैं पूछती हूँ, कल की जो मैंने पूछी थी किसी ने सही से जवाब नहीं दिया, ठीक है। चलिए आज की क्लास की मैं क्वेश्चन पूछती हूँ आप सभी से कि जो है कृषि दिवस जो होती है यह कब मनाई जाती है, यह हमें बताएंगे। क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन आप सभी से है, ये होमवर्क है, आप बताएंगे कृषि दिवस जो है मनाई जाती है कब मनाई जाती है, ठीक है। किसके जन्म दिवस पे मनाई जाती है, दूसरा बता देंगे किसके जन्म दिवस पे मनाई जाती है, ठीक है, प्रत्येक साल मनाई जाती है। अच्छा ये भी बता देंगे कि पटवारी जो शब्द है, पटवारी शब्द का आरंभ जो है सर्वप्रथम किसने किया था, यह आपको बताना है हमको कि पटवारी शब्द का आरंभ किसने किया था सर्वप्रथम, ठीक है। एक चीज और आपसे क्वेश्चन पूछ ले रहे हैं फटाफट, आप लोग हमको बता देंगे क्या है क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है, मैंने क्लास में पिछली क्लास में पूछा था, बट आपसे फिर से पूछ रही हूँ कि जो कृषि वर्ष है, कृषि वर्ष, ये तो मैंने पूछा है कि कृषि वर्ष कितने तारीख को मनाया जाता है और किसके बर्थडे पे मनाया जाता है, तो जो कृषि वर्ष है वो कब से कब तक चलता है यह आप हमें बता देंगे। तो कुछ क्वेश्चन मैंने पूछे, हमें कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। इसी तरीके से बेहतरीन क्वेश्चन की श्रृंखला के साथ आप सभी की क्लास में हाजिर होते रहेंगे। आप लोग हमें बताएंगे कि क्लास कैसी रही, कितने क्वेश्चन आप सभी को आ रहे थे, आपकी तैयारी कैसी है, सारी चीज़ें हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे या फिर इंस्टाग्राम पे भी बता सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में इसी तरीके से बेहतरीन क्वेश्चन के साथ में। तब तक के लिए जुड़े रहे आपके अपने YouTube channel SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI sir. मैं पिंकी मिश्रा आप सभी की क्लास में हाजिर होती रहूँगी। चलिए नमस्कार, bye bye, all the best for your exam.